गोपाल गंच के सासम मूसा शुगर मिल दो साल से बंद है। किसानों के कोगन्य के पैसे का भुगता नहीं हुआ है। 2017 में मिल का बॉयलर फटने से नौ मजदूरों की मौत हो गए थी। इस घटना के बाद प्रबंधक मिल बंद कर फरार हो गए थे। 2018 में मिल को एक बार फिर चालू किया गया था। किसान बकाय राशी की मांग कर रहे हैं। गंच पदाधिकारी रेमंध ज्छाने बताया कि मिल पर 43 करोर रुपए बकाया है। 48,000 का हमारा पैमेंट बकाया है यहां। और इसके लिए मैं मिल मालिक से और सरकार से अनरोद कर रहा हूँ। मेरे फादर के नाम से यहां गंच गिरा हुआ है। और मैं इसमें दस बार से जादा इस मिल का चक्कर काट चुका हूँ। लेकिन कोई आदमी हैं रिस्पॉंड नहीं करता है। इक मुली का जो बकाया है लगभग 43 करोर के आसपास 42.99 लाख रुपया, 42 करोर 99 लाख रुपया के आसपास अनका बकाया है एक मुली। तो इसके भुक्तान हे तो विभाग के द्वारा और एक पतादिकारी कार्याले द्वारा यहां पे निलाम पत्रवाद दायर किया गया था। तो जिसमें सुनवाई भी हुई थी, फैसला भी आया था, वारंट भी निर्गत हुआ था। लेकिन अब यह मामला चला गया है NCLT में, National Company Law Tribunal Kolkata में, तो अब उन्ही के द्वारा जो है इसमें जो निर्ने होगा, तो वहां पर विभाग के द्वारा जो एक मुली बकाया से संबंधित और जो छेत्रिय विकास परसत से संबंधित जो भी देता है मिल के उपर, उसका ड